नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। मुख्य समाचार और बड़ी खबरें इस वीडियो के माध्यम से आप तक पहुंचाएंगे। वीडियो में आप बने रहिए। वहीं दोस्तों, अगर आप लोग भी मानते हैं कि 2024 के आम चुनाव में इंडिया गठबंधन जीत सकता है तो लाइक कीजिएगा वीडियो को और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर लिखिए बी सपोर्ट इंडिया। पहली खबर आ रही है, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पे जबरदस्त तरीके से ट्रेंड हुआ है पनौती। जी हाँ दोस्तों, भारत के विश्व कप हारने के बाद ये ट्रेंड लगातार बना हुआ है। तमाम यूजर्स अपनी राय रख रहे हैं और निशाने पे दोस्तों आप सभी जानते हैं आखिर कौन है। जी हाँ दोस्तों, पनौती कौन है ये सभी जानते हैं। वहीं दोस्तों एक यूजर ने कहा कि पनौती को क्या जरूरत थी आने की, पहले से नाम की पनौती थी, ऊपर से खुद आ गए, बाकी प्लेयर्स की कोई गलती नहीं है। एक यूजर ने कहा, पहले सात ओवर में भारत ने ऑस्ट्रेलिया के तीन विकेट गिरा दिए थे, फिर स्टेडियम में आदरणीय मोदी जी आ गए, उसके बाद आप जानते हैं क्या हुआ। विशेषज्ञ कह रहे हैं कि फाइनल मैच यदि ये जाने पहचाने मैदान वानखेड़े, मुंबई या कोलकाता ईडन गार्डन में कराया जाता तो जीत पक्की थी, लेकिन जीत थी कि अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में ही हो ताकि पॉलिटिकल मार्केटिंग हो सके। बीसीसीआई का ये रवैया समझ से परे है दोस्तों, देख सकते हैं। तो एक अगले यूजर ने कहा, वो पनौती देश के लिए भी है, वो पनौती मैच के लिए भी है। एक यूजर ने ट्वीट करते हुए लिखा, क्रिकेट मैच को वर्ल्ड कप की तरह नहीं बल्कि मोदी और गुजरात भाजपा के प्रचार की तरह रखा गया था, लेकिन अफसोस चौथी पास पनौती का जिद देश को ले डूबा है, शर्मनाक। हैशटैग पनौती ये ट्रेंड कर रहा है दोस्तों। आप भी इस खबर को लेकर अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर ही लिखिए। बिग Breaking News निकल के आ रही है दोस्तों प्रियंका गांधी को लेकर। जी हां, प्रियंका गांधी लोकसभा चुनाव लड़ेंगी, ऐसी खबरें निकल के आई थी। अब यहां पे इस खबर पे लगी है मोहर, रायबरेली से चुनाव लड़ेंगी प्रियंका गांधी। सोनिया गांधी बढ़ती उम्र और खराब सेहत के चलते कर सकती हैं परहेज। उत्तर प्रदेश में इंडिया गठबंधन के घटक दलों के बीच सीटों के बंटवारे का फार्मूला जल्द तय होने की उम्मीद जताई जा रही है। समाजवादी पार्टी, congress, आरएलडी और अन्य दलों के बीच जल्द ही मंथन शुरू होने वाला है। वहीं दोस्तों आप सभी को जानकारी के लिए बताते चलें, प्रियंका गांधी के चुनाव लड़ने की संभावना जताई जा रही थी। अब इस पे एक तरीके से कहें तो congress के सूत्रों ने मोहर लगाई है। यहाँ पे चर्चा ने जोर पकड़ लिया है कि प्रियंका गांधी रायबरेली की लोकसभा सीट से चुनाव लड़ सकती हैं। वहीं दोस्तों यहाँ पे सोनिया गांधी अगला लोकसभा चुनाव नहीं लड़ेंगी क्योंकि उनकी तबीयत और सेहत का ध्यान रखने के लिए ये अहम फैसला लिया जा रहा है, जिसके चलते दोस्तों उनकी जगह पे प्रियंका गांधी चुनावी मैदान में उतरेंगी।
तेलंगाना चुनाव, जी हाँ दोस्तों, बड़ी अपडेट आ रही है। नकदी, सोना, शराब जब्ती का आंकड़ा यहाँ पे 625 करोड़ रुपए के पार पहुँच चुका है। इस समय की बिग breaking news, तेलंगाना विधानसभा चुनाव में अभी 10 दिन बाकी हैं और अभी ही राज्य में जब्त की गई नकदी, सोना, शराब और मुफ्त वस्तुओं का मूल्य 625 करोड़ रुपए के आंकड़े को पार करने वाला है। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बताते चलें, इन सारी वस्तुओं का इस्तेमाल वोटरों को लुभाने के लिए होने वाला था, जिससे कि वह एक पार्टी विशेष के पक्ष में वोट कर सकें। इनमें से ज़्यादातर बीजेपी के कार्यकर्ताओं से बरामद की गई यहाँ पे रकम है। उसके बाद बीआरएस दोस्तों देख सकते हैं, तेलंगाना चुनाव जीतने के लिए बीजेपी पार्टी तरह तरह के हथकंडे अपना रही है, लेकिन यहाँ पे पुलिस और चुनाव आयोग की सक्रियता लगातार बनी है, जिसके चलते इतनी ज़्यादा बड़ी नकदी और यहाँ पे सोना, हीरा और ये शराब जब्ती की गई है। दोस्तों, शिवसेना यूबीटी के नेता संजय राउत का निकल के आ चुका है बड़ा बयान। जी हां दोस्तों, संजय राउत ने कहा कि भारत निर्वाचन आयोग पिंजरे में बंद तोता वह एक दिखावा बनकर रह गया है। जी हां दोस्तों, उस पर भारतीय जनता पार्टी के कार्यों पर आंख मूंदने का आरोप लगा है। स्पष्ट है, विपक्षी दलों द्वारा बीजेपी के नेताओं की जो यहाँ पे शिकायत की जाती है उस पर चुनाव आयोग कोई एक्शन नहीं लेता है, नोटिस भी नहीं जारी करता है। लेकिन अगर कहीं दोस्तों कोई बीजेपी नेता किसी विपक्षी नेता की शिकायत करने पहुंच जाता है तो अगले ही दिन चुनाव आयोग नोटिस जारी करके जवाब मांगता है। वहीं दोस्तों, अब यहाँ पे शिवसेना के मुखपत्र सामना में अपने साप्ताहिक स्तंभ रोक ठोक में संजय राउत ने भाजपा पर पांच राज्यों में जहां विधानसभा चुनाव हो रहे हैं वहां आधार खोने के बाद मतदाताओं को रिश्वत देने के लिए धार्मिक प्रचार का सहारा लेने का भी आरोप लगाया है। गौरतलब है, यहाँ पे भाजपा वाले लगातार वादा कर रहे हैं कि अगर वह सत्ता में बने रहते हैं या फिर सत्ता में आते हैं तो वह मुफ्त में अयोध्या में राम मंदिर के लिए सरकार द्वारा आयोजित यात्राएं कराएगी। और वहीं दोस्तों, इस पूरे मामले की यहाँ पे चुनाव आयोग के पास विपक्षी नेताओं ने शिकायत की थी, लेकिन अभी तक कोई एक्शन नहीं लिया गया है। धार्मिक आधार पर वोट मांगे जा रहे हैं दोस्तों। और इसी पूरे मामले पे संजय राउत ने चुनाव आयोग को पिंजरे में बंद तोता करार दिया है। दोस्तों, आप लोग सहमत हैं या फिर नहीं संजय राउत की बातों से, जरूर बताइए अपनी भी राय। एक और खबर की तरफ चलते हैं दोस्तों, उच्चतम न्यायालय में याचिका दायर कर सेबी के खिलाफ अवमानना की कार्रवाई शुरू करने का अनुरोध किया गया है। जी हां दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट में दायर हुई है याचिका, सेबी के खिलाफ कार्रवाई शुरू करने की कही गई है बात। याचिका में आरोप लगाया गया कि सेबी ने गौतम अडानी की अगुवाई वाले समूह द्वारा शेयर मूल्यों में हेराफेरी करने के आरोपों को लेकर जांच पूरी करने और अपनी रिपोर्ट सौंपने की समय सीमा का उल्लंघन किया है। याचिकाकर्ता द्वारा एक आवेदन दायर कर यहाँ पे दोस्तों ये बात कही गई है।
ये यहाँ पे बड़ी खबर देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे कहें तो सीधे तौर पर केंद्र के इशारे पे सेबी ने अडानी के पक्ष में काम किया। अब यहाँ पे सेबी की मुश्किलें बढ़ने वाली हैं। सुप्रीम कोर्ट इस पूरे मामले की करने वाला है सुनवाई। राजस्थान में चुनाव प्रचार जोरों पर है। वहीं दोस्तों राहुल_गाँधी राजस्थान में हैं और राजस्थान में दो से चार रैलियां दिन में कर रहे हैं, रैली कर रहे हैं, रोड शो कर रहे हैं और भाजपा को घेरने का कोई मौका नहीं छोड़ रहे हैं। राजस्थान में भाजपा की सरकार आई तो हमारी सरकार आपको जो जो सुविधाएं दे रही है वो सब बंद हो जाएगा और अडानी का काम शुरू हो जाएगा। राहुल_गाँधी ने भाजपा को घेरा है। राहुल_गाँधी ने कहा कि हमारी सरकार आम जनता के लिए बहुत सी योजनाएं चला रही है, इसलिए आपसे यहाँ पे अनुरोध है कि आप लोग congress को वोट दें, लेकिन अगर यहाँ पे गलती से भी भाजपा की सरकार आ गई तो ये सारी जन कल्याणकारी योजनाएं भाजपा बंद कर देगी और सिर्फ और सिर्फ उनके उद्योगपति मित्रों का काम शुरू होगा। यहाँ पे दोस्तों गौतम अडानी को लेकर भी राहुल_गाँधी ने घेरा है। देश में अगला चुनाव एनडीए और इंडिया गठबंधन के बीच होगा, जहां पे इंडिया गठबंधन मारेगी बाजी। जी हां दोस्तों, शंकर सिंह वाघेला का बड़ा बयान। गुजरात के पूर्व मुख्यमंत्री शंकर सिंह वाघेला ने कहा कि अगला चुनाव एनडीए और इंडिया गठबंधन के बीच होगा, जिसमें कड़ी टक्कर होगी और यहां पे बाजी इंडिया गठबंधन मारेगा। इंडिया गठबंधन में चल रही तकरार खास तौर पे अखिलेश यादव की पार्टी से, और इसको लेकर भी शंकर सिंह वाघेला बोले हैं कि अखिलेश यादव का बेहद ही अहम योगदान रहने वाला है। ऐसे में हमें अपने आप को मजबूत बनाना है ताकि एनडीए को चुनाव में करारा जवाब दिया जा सके और इन्हें सत्ता से बाहर का रास्ता आसानी से दिखाया जा सके। यहाँ पर उन्होंने इसके साथ ही कहा कि इलेक्शन कमीशन का भी निष्पक्ष होना जरूरी है, लेकिन ऐसा नहीं है। आज देश में लोकशाही पूरी तरीके से हावी है। देख सकते हैं दोस्तों, उन्होंने कहें तो यहाँ पे चुनाव आयोग पे भी सवाल उठाए हैं और चुनाव आयोग लगातार बीजेपी के पक्ष में काम कर रहा है, ऐसा उन्होंने आरोप लगाए हैं। शंकर सिंह वाघेला का बड़ा बयान निकल के आया दोस्तों। आज की बड़ी खबरें और सभी मुख्य समाचारों आप तक इस वीडियो में पहुंचाए हैं। वीडियो पसंद आया हो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सभी दोस्तों में भी। आप सभी का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।